Hello everyone, good morning to all of you and welcome to my channel logic pathshala. आज की इस वीडियो में हम करेंगे 30 ऑफ May 2020 के इंपॉर्टेंट current affairs. सो आपको इस वीडियो को देखिए Pdf फाइल का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो वहाँ से आप लिंक चेक कर सकते हैं एंड अगर आपने बाकी अदर वीडियोस नहीं देखी हो तो आप चैनल की playlist भी ओपन कर सकते हैं एंड मैं लिंक भी प्रोवाइड कर दूँगी, वहाँ से भी चेक कर सकते हैं। सो, अगर आपको वीडियो पसंद आए, अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे तो इसे एक लाइक करें, शेयर करें एंड वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। जो लोग नए चैनल से जुड़े हैं वो ज़रूर सब्सक्राइब करें। सो स्टार्ट करते हैं। देखिए आज की वीडियो फिर से 10 क्वेश्चन होने वाले हैं, इंपॉर्टेंट फुल हम एक्सप्लेनेशन से उन क्वेश्चंस को समझेंगे। इसके साथ साथ एक क्वेश्चन होगा जो लास्ट में आप सभी को आंसर उसका कमेंट बॉक्स में करना होगा। सो वीडियो पूरी देख के उस क्वेश्चन को आप ज़रूर अटैम्प्ट करें। सो स्टार्ट करते हैं आज का। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है, किस देश ने अपने पहले स्टेल्थ बॉम्बर विमान का निर्माण कार्य जो है वो शुरू कर दिया है? तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए है, रूस के द्वारा जो है वो ये विमान बनाया जा रहा है, इसका निर्माण शुरू हो गया है। ये विमान जो है एक लड़ाकू विमान है, यानी एक फाइटर प्लेन है। इंग्लिश में क्या बोलेंगे इसे? फाइटर प्लेन है ये। आप साइड में फोटो देख सकते हैं, इस तरीके का ये एक विमान है। ये जो देखिए इसका स्टेल्थ बॉम्बर विमान है, इसका नाम ऐसा अटपटा सा है बट ध्यान रखना, स्टेल्थ बॉम्बर विमान जो है वो पी ए, मैं यहाँ पे लिख रही हूँ पी ए के डी ए, इस कार्यक्रम, ये एक कार्यक्रम है, इस कार्यक्रम के तहत इस विमान का जो है वो निर्माण शुरू किया जा रहा है और जो इसका पहला परीक्षण उड़ान भरी जाएगी इसकी पहली, वो 2021-22 के बीच आयोजित हो जाएगी। सो, ये पी ए के डी ये है क्या? तो देखिए इसकी फुल फॉर्म होती है perspective aviation complex for long range aviation. ये एक प्रोग्राम है, इस तहत के, इस प्रोग्राम के तहत इस फाइटर प्लेन का निर्माण जो है वो रूस के द्वारा कराया जा रहा है। इससे पहले रूस का एक और जो फाइटर प्लेन था जिसका नाम था S U five, S U S seven, ये इसका sorry S U fifty seven जो है वो इसका नाम था। इससे पहले ये फाइटर प्लेन था और अब ये दूसरा फाइटर प्लेन है जिसका नाम है स्टेल्थ बॉम्बर विमान। तो रूस के द्वारा इसका निर्माण कार्य जो है वो शुरू हो गया है। रूस की राजधानी देखिए मॉस्को है और रूस के वर्तमान में जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है व्लादिमीर पुतिन। व्लादिमीर पुतिन ये जो है वो रूस के वर्तमान में राष्ट्रपति हैं। सो ये भी आप ध्यान रखें और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा ये आप सभी के एग्जाम के लिए, क्योंकि बहुत ऐसे क्वेश्चन जो हैं वो एग्जाम में पूछे जाते हैं। सो ध्यान रखना है, फर्स्ट का ए ऑप्शन है बिल्कुल right answer. So I hope so clear हुआ आंसर। हम चलते हैं अपने सेकेंड क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए सेकंड क्वेश्चन में हमारे पास है ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी की नई अध्यक्ष और एमडी कौन बनी है?
तो ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी की जो नई एमडी और आप कह लीजिए अध्यक्ष बनी है, उनका नाम है S N Rajeshwari. Option C इसका बिल्कुल राइट आंसर है। साइड में जिनकी आप फोटो देख रही हैं ये एस एन राजेश्वरी हैं, ये ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी की अब नई अध्यक्ष और एमडी बन गई हैं। ये जो देखिए इन्होंने जो जगह ली है, यानी इससे पहले जो थी उनका नाम था ए बी गिरिजा कुमार। यहाँ पे मैं फिर लिख देती हूँ ए बी गिरिजा कुमार जो है वो इससे पहले थी जो ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी है उसकी अध्यक्ष, और इन्हीं की जगह ली है एस एन राजेश्वरी ने। सो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि जितनी भी नियुक्ति से क्वेश्चन आती हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। अब देखिए यहाँ पे बात हुई है ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी की, तो इसकी स्थापना हुई थी 1947 में। अब 1947 में और क्या हुआ था, हमारा देश आज़ाद हुआ था, ये तो सभी को पता होना चाहिए इसके बारे में। और इसका जो हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय है वो न्यू दिल्ली में है, तो आप इस इंफॉर्मेशन को भी ध्यान रखें। सो चलती हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ध्यान रखना ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी की नई अध्यक्ष और एमडी कौन बन गई हैं, एस एन राजेश्वरी। और देखिएगा इस Pdf फाइल का लिंक मिल जाएगा, सो बिल्कुल चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन वीडियो आप पूरा ज़रूर देखें। सी देखिए हमारे पास थोड़ी थर्ड हमारे पास क्वेश्चन क्या है, मुस्तफ़ा हुसैन का अभी हाल ही में निधन हुआ है, वह एक प्रसिद्ध क्या है, राजनेता, लेखक, अभिनेता या फिर गायक। तो मुज्तबा जो हुसैन है जिनका अभी हाल ही में निधन हुआ है, ये एक प्रसिद्ध लेखक थे। साइड में जिनकी आप फोटो देख रहे हैं ये मुस्तफ़ा हुसैन है और ये जो लेखक हैं ये प्रसिद्ध उर्दू लेखक थे। अभी इनका हाल ही में निधन हुआ है। उन्होंने अपने जीवन में काफ़ी फेमस फेमस साहित्यिक जो है वो स्टोरीज आप कह लीजिए साहित्यिक रचनाएं जो है वो लिखी हैं और बहुत ही फेमस थे, उर्दू के लेखक हैं ये। अभी हाल ही में इनका निधन हो गया है। सो थर्ड क्वेश्चन का बी ऑप्शन है बिल्कुल राइट आंसर। चलें फिर फोर्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। फोर्थ क्वेश्चन में हमारे पास है, किस स्पेस एजेंसी की पहली मानव युक्त अंतरिक्ष उड़ान मौसम के कारण स्थगित की गई है? यानी ये उड़ान का जो देखिए मतलब आयोजित होनी थी ये पहले हो जानी थी, लेकिन अभी मौसम के चलते इसको स्थगित कर दिया गया। तो कौन सी स्पेस एजेंसी की ये उड़ान होने वाली थी ये आपसे पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है option number D space X. Space X भी एक स्पेस एजेंसी है और ये अपनी जो मानव रहित अंतरिक्ष उड़ान था इसको 27 मई को आयोजित करने वाला था। यानी जो उड़ान थी ये 27 मई को रवाना होने वाली थी, लेकिन मौसम खराब होने से 30 मई तक इसको स्थगित कर दिया गया है। और स्पेस एक्स ने इस मिशन का नाम रखा था डेमो टू। ये भी आप ध्यान रखें क्योंकि ये भी पूछा जा सकता है कि भाई जो मानव युक्त अंतरिक्ष उड़ान जो कि 27 मई को होने वाली थी उसका नाम क्या था, उस मिशन का नाम क्या था। तो ध्यान रखना है उस मिशन का नाम था डेमो टू। ये भी आपको ध्यान रखना है। नासा के दो अंतरिक्ष यात्री जिनका नाम, एक का नाम है बॉब बेहलकीन और दूसरा, दूसरे का नाम है डग हर्ली, इस कक्षा में लॉन्च करेगा, यानी इस अंतरिक्ष यात्री जो है वो ये दो लोग जाएंगे इसमें। इसके अलावा अगर बात करें यहाँ पे स्पेस एक्स की, तो देखिए 2002 में स्पेस एक्स की शुरुआत हुई थी और संस्थापक जो थे यानी जिन्होंने स्पेस एक्स की शुरुआत की थी, जो फाउंडर थे, उनका नाम था एलॉन मस्क। इन्होंने स्पेस एक्स की शुरुआत की थी, यानी आप इसे इंग्लिश में बोलें तो फाउंडर और हिंदी में बोलें तो संस्थापक। सो फोर्थ क्वेश्चन का हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भाई फिफ्थ क्वेश्चन में हमारे पास क्या पूछा गया है, न्यू डेवलपमेंट बैंक का अगला अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? सो क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर सी माइक्रोस मार्कोस ट्राइजो जो है वो इनका नाम है और इन्हें अगला अध्यक्ष जो है वो न्यू डेवलपमेंट, जिसको हम शॉर्ट में क्या लिखते हैं, एनडीबी लिखते हैं, जो है एनडीबी का नया अगला अध्यक्ष जो है वो चुना गया है। ब्राज़ील की हैं ये मार्कोस ट्राइजो, कहाँ के हैं? ब्राज़ील के। ये भी ध्यान रखना क्योंकि कई बार क्वेश्चन जो है वो पेपर में घुमा के पूछ लिया जाता है कि भाई किस तरीके से पूछा जाएगा। देखिए पूछा ये जा सकता है कि भाई न्यू डेवलपमेंट के जो अगले अध्यक्ष चुने गए जिनका नाम मार्कोस ट्राइजो है, ये किस देश की हैं, ऐसे भी पूछा जा सकता है। तो ये ब्राज़ील के हैं और 7 जुलाई 2020 को ये अपना कार्यभार जो है वो ग्रहण करेंगे, यानी 7 जुलाई 2020 से अपना कार्य करना जो है वो शुरू कर देंगे। अब देखिए बात तो ये यहाँ पे न्यू डेवलपमेंट बैंक की, तो इसके बारे में थोड़ा सा बता दें। न्यू डेवलपमेंट के जो वर्तमान में अध्यक्ष थे, यानी इनसे पहले जो थे उनका नाम था के वी कामत। अभी ये हैं, अभी ये रिटायर नहीं हुए हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि इनका जो कार्यकाल है वो कब से शुरू होगा, 7 जुलाई से शुरू होगा। तो 7 जुलाई अभी आई नहीं है, इसलिए अभी वर्तमान में के वी कामत ही हैं और उपाध्यक्ष का नाम है सर्विस जे बी। ये जो है वो न्यू डेवलपमेंट के उपाध्यक्ष हैं। सो इसको भी आप ध्यान रखें एंड क्वेश्चन में बिल्कुल ध्यान रखना है। अगर मान लीजिए 7 जुलाई से पहले आपका कोई पेपर हो गया, मान लीजिए, वैसे तो उम्मीद नहीं है पेपर होने की, बट 7 जुलाई से पहले अगर अध्यक्ष पूछे गए तो के वी कामत बताओगे, और 7 जुलाई के बाद जो भी पेपर होगा उसमें आप अध्यक्ष का अगर नाम आएगा तो आप मार्कोस ट्राइजो का नाम ही बताएंगे। तो गाइस चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं सिक्स क्वेश्चन में हमारे पास क्या पूछा गया है। सो, हमारे पास देखिए सिक्स क्वेश्चन में है, चीन ने जुलाई 2021 में मंगल ग्रह पर किस नाम से अपना पहला मंगल मिशन लॉन्च करने की घोषणा की है? तो सिक्स क्वेश्चन का हमारा आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर 1 है, तियानवेन फर्स्ट जो है वो उस मिशन का नाम है, जो कि क्या कौन सा मिशन है, मंगल ग्रह पर जाने का। और मंगल ग्रह पर ये मिशन क्या काम करेगा, वहाँ पर प-, जो मंगल ग्रह की सतह है उस पर पानी, बर्फ और मिट्टी की खोज करने का ये काम करेगा। अहम भूमिका इसमें लैंडर और रोवर निभाएंगे। और इस मंगल मिशन का नाम ध्यान रखना है तियानवेन फर्स्ट है। जुलाई 2020 से इसका जो काम है वो शुरू हो जाएगा।
अब यहाँ पर एक और बात यहाँ पर ध्यान रखने की है, जो तियानवेन फर्स्ट मिशन है ये किस रॉकेट से लॉन्च किया जाएगा, उस रॉकेट का नाम भी आपको ध्यान देना है। तो उस रॉकेट का नाम है लॉन्ग, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ क्योंकि रॉकेट का नाम भी आपसे पूछ लिया जाता है, इंग्लिश में लिख देती हूँ, लॉन्ग मार्च फाइव, ये जो है वो उस रॉकेट का नाम है जिससे तियानवेन वन मिशन को लॉन्च किया जाएगा। तो क्वेश्चन यहाँ से भी बन सकता है कि जो मंगल मिशन पर जाने वाला तियानवेन फर्स्ट जो मिशन है वो किस रॉकेट से लॉन्च किया जाएगा। तो ध्यान रखना लॉन्ग मार्च फाइव जो है वो उस मिशन का नाम है। तो यहाँ पर बात हुई है चीन की, तो चीन की स्पेस एजेंसी का नाम भी आपको पता होना चाहिए, सी एन एस ए उसकी शॉर्ट फॉर्म है, फुल फॉर्म इसकी बता देती हूँ, चाइना नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन इसकी फुल फॉर्म है। उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर चाइना में ही है, लेकिन कहाँ है, बीजिंग में है, ये भी आप ध्यान रखना। जैसे देखिए हर एक देश की स्पेस एजेंसी होती है, अगर हम बात करें भारत की कौन सी है तो भारत की इसरो है। अमेरिका की स्पेस एजेंसी कौन सी है तो वो नासा है। इसी तरीके से चाइना की जो है वो सी एन एस ए है, चाइना नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन इसकी फुल फॉर्म है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाएगा आपके एग्जाम की दृष्टि से, तो ध्यान रखना है दोनों चीज़ें, आपको मिशन का नाम भी ध्यान रखना है तियानवेन फर्स्ट, और किस रॉकेट से लॉन्च किया जाएगा तो लॉन्ग मार्च फाइव ये जो रॉकेट है इससे इस मिशन को लॉन्च किया जाएगा। सो चलते हैं सेवन क्वेश्चन पे। हमारे पास देखिए सेवन क्वेश्चन क्या है, 28 मई 2020 को किस स्वतंत्रता सेनानी की वर्षगांठ यानी जन्म वर्षगांठ मनाई गई थी? तो इस क्वेश्चन का आंसर है option number B, Vinayak Damodar Savarkar की अभी 28 मई को जन्मदिन की वर्षगांठ मनाई गई थी। ये एक स्वतंत्रता सेनानी थे, यानी इंग्लिश में बोलें तो फ्रीडम फाइटर थे, और इन्होंने काफ़ी पुस्तकें भी लिखी थी। जैसे एक आध का अगर मैं आपको नाम बताऊं तो इन्होंने विनायक दामोदर सावरकर ने जोसेफ मैजिनी जीवन कथा व राजनीति नामक पुस्तक भी लिखी थी, the Indian war of independence भी इन्होंने लिखी थी, और ये एक फ्रीडम फाइटर भी थे। इनका एक और नाम था, इन्हें वीर सावरकर के नाम से भी जाना जाता था। तो अगर वीर सावरकर के नाम से पूछ लिया तो कंफ्यूज मत होना कि ये वीर सावरकर कौन है, इनका पूरा ही नाम क्या है, विनायक दामोदर सावरकर इनका पूरा नाम है। और अगर बात करें इन्हीं के सम्मान में अभी एक एयरपोर्ट का नाम भी चेंज किया गया था, तो एयरपोर्ट कहाँ के चेंज किया गया था, अंडमान निकोबार, जो एयर अंडमान निकोबार का जो पोर्ट ब्लेयर हवाई अड्डा है उसका नाम वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा रखा गया था। तो साइड पे आप देख रहे हैं ये वीर सावरकर हैं और इन्होंने काफ़ी अहम भूमिका निभाई थी देश की आज़ादी में भी कह लीजिए, और जब आंदोलन वगैरह चल रहे थे उस टाइम भी इन्होंने बहुत ज़्यादा अहम भूमिका निभाई थी। तो 28 मई 2020 को उनके जन्मदिन की वर्षगांठ बनाई गई थी। सो सेवन क्वेश्चन का बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए एट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, फिच ने वर्ष 2020-21 में भारत की जीडीपी दर कितनी प्रतिशत गिरने का अनुमान लगाया है? क्योंकि देखिए इस टाइम पे आर्थिक अर्थव्यवस्था बहुत खराब है कोविड के चलते, दुनिया भर में सभी की आर्थिक स्थिति डाउन होती जा रही है, तो भारत में जीडीपी दर अब कितनी प्रतिशत गिरने का अनुमान लगाया फिच के अकॉर्डिंग? तो इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर सी, पाँच प्रतिशत अनुमान लगाया है कि भाई इस बार 2020-22 में पाँच प्रतिशत हमारी जीडीपी दर है जो कि गिर सकती है। फिच रेटिंग के अनुसार कोरोना वायरस की वजह से दुनिया भर के बड़े-बड़े समृद्ध देशों की अर्थव्यवस्था भी काफ़ी ज़्यादा खराब हो गई है। जो ये फिच रेटिंग है इसकी शुरुआत देखिए 1914 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर जो है वो न्यूयॉर्क में है। ये बस अनुमान लगाता है कि हमारी जो जीडीपी ग्रोथ है, यानी हमारी जो आर्थिक व्यवस्था की ग्रोथ है वो कितनी हो रही है, कितनी डाउन हो रही है। तो इस तरह के रेटिंग जो है वो ये देता है। तो एट्थ क्वेश्चन का हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए नाइन्थ क्वेश्चन देखते हैं क्या है। भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम ने किस नाम से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित चैटबॉट जो है वो लॉन्च किया है? तो उसका नाम बताना है भाई, कौन से नाम से उन्होंने इसको लॉन्च किया है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पाई के नाम से जो है वो इसे लॉन्च किया गया है। किसे लॉन्च किया गया? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चैटबॉट को जो है वो लॉन्च किया गया है। आप इसके ज़रिए क्या कर सकते हो, अंग्रेज़ी और हिंदी में जो ग्राहक है वो अपने प्रश्नों को हल करने के लिए, मतलब अपने प्रश्नों का हल आप इंग्लिश में भी ले सकते हो और हिंदी में भी ले सकते हो। चौबीस घंटे में आपने आपके पास जो आपकी प्रश्न है उसका हल आपके पास उपलब्ध हो जाएगा। तो आप मैसेज में वॉइस के ज़रिए इसको जो ऑन है वो कर सकते हो। अब बात हुई यहाँ पे भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम की, तो इसकी शुरुआत हुई थी 2008 में और इसका जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में है, भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम का। सो नाइन्थ क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर है। टेंथ क्वेश्चन पे चलें तो अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा है एस एंड पी ने वित्त वर्ष 2020-21 में भारत की जीडीपी दर कितने प्रतिशत गिरने का अनुमान लगाया? तो भाई इन्होंने भी लगा दिया है पाँच प्रतिशत। ऑप्शन सी इसका भी बिल्कुल राइट आंसर है। इनके अकॉर्डिंग भी जो S and P global rating है, इनके अकॉर्डिंग भी 2021 में भारत की जो जीडीपी ग्रोथ रहेगी वो पाँच प्रतिशत गिरने का इन्होंने अनुमान लगाया है। S and P global tracking के अनुसार विश्व स्तर पर विभिन्न विभिन्न देश आर्थिक मंदी का सामना कर रहे हैं, क्योंकि इस टाइम सभी को पता है कोरोना वायरस चल रहा है जिसके कारण बहुत ज़्यादा आर्थिक व्यवस्था जो है खराब हो रही है, क्योंकि कोई भी देखिए उद्योग धंधे नहीं चल रहे, कोई शॉप्स वगैरह नहीं खुल रही हैं, तो काफ़ी लॉस हो रहा है गवर्नमेंट को।
सो टेन क्वेश्चन का भी हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। सो गाइस आज के दस क्वेश्चन हमारे समाप्त हो गए। अब देखते हैं आज का प्रश्न जिसका आंसर आप सभी प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। क्वेश्चन हमारे पास है, भारत की तरफ से नाइजर देश के नए राजदूत कौन बने हैं? P K Nair, R S Grewal, P Hampi Oli या फिर M K Khanna. A B C D में से अपना आंसर जो भी होगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस क्वेश्चन को सॉल्व ज़रूर करें। देखें कि आपकी जो जनरल नॉलेज है आप कितना रिवाइज आप कर पा रहे हो। सो लास्ट वीडियो का क्वेश्चन भी डिस्कस करते हैं कि लास्ट वीडियो में मैंने जो क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर क्या होगा। देखिए लास्ट वीडियो में आपसे क्वेश्चन पूछा था कौन सा देश दुनिया में पीपीई किट का दूसरा सबसे बड़ा निर्माता बन गया है। तो पीपीई किट का पहला निर्माता जो है, मतलब पहले नंबर पर जो सबसे ज़्यादा पीपीई किट बनाता है वो चीन है और दूसरा नंबर पे भारत है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर सी भारत। ध्यान रखना है पहले नंबर वाला भी और दूसरे नंबर वाला भी। तो भारत अब दूसरे नंबर पर आ गया। लगभग एक दिन में एक से दो लाख पीपीई किट जो है वो भारत में निर्माण जो है वो किया जा रहा है और सबसे पहले नंबर पर चाइना सबसे ज़्यादा निर्माण करता है पीपीई किट का। सो गाइस वीडियो तो हमारी समाप्त होती है। आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो पूरा देखें एंड कमेंट करके आप बता सकते हैं आपको वीडियो कैसी लगी। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए दिन की current affairs के साथ। इसी साथ बने रहे हमारे साथ। Thank you, good bye and all the best for your success.